Hello friends, welcome to our YouTube channel Dawa Gyan. आज के इस वीडियो में हम आपको एक प्री एंड probiotic capsule का रिव्यू देने जा रहे हैं, जिसका नाम है प्रोगट कैप्सूल। इस दवा में आपको लैक्टो एसिड बेसिलस मिलेगा जो कि 2.5 बिलियन CFU पर है। दूसरा है बिफिडोबैक्टीरियम जो कि 2.4 बिलियन CFU पर इस दवा में रहता है। यह 10 कैप्सूल की स्ट्रिप पर आने वाली एक मेडिसिन है जो कॉस्ट करती है 174 रुपीज़। इस दवा को मार्केटेड किया जाता है लिंकोलिन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। तो आइए एक एक कर हम इस कैप्सूल की विशेषताएं भी जान लेते हैं। तो दोस्तों, प्रोगट कैप्सूल का उपयोग डाइजेशन से जुड़ी समस्याओं में किया जाता है, जैसे दस्त की प्रॉब्लम में। इसके अलावा इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम में भी इसे दिया जाता है, जिसकी वजह से पेट में दर्द रहता है, गैस की समस्या होती है, दस्त और कब्ज की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा प्रोगट कैप्सूल गट में गुड बैक्टीरिया की जो संख्या है उसे बढ़ाने का काम करती है, जिससे डाइजेशन से जुड़ी समस्या ना हो। इस दवा को डॉक्टर एंटीबायोटिक दवाओं के साथ भी देते हैं। अगर किसी व्यक्ति को लंबे समय तक एंटीबायोटिक दवा दी जा रही है या एंटीबायोटिक के साइड इफेक्ट को कम करने के लिए यह दवा दी जाती है। जैसा कि हम सब जानते हैं, एंटीबायोटिक दवा बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए दी जाती है। जो यहाँ दवा रहती है बैड बैक्टीरिया के साथ ही साथ गुड बैक्टीरिया को भी नष्ट कर देती है। गुड बैक्टीरिया की संख्या कम ना हो इसलिए डॉक्टर द्वारा यह जो दवा है उसे दिया जाता है। इसके अलावा यह कैप्सूल इम्यूनिटी को भी बूस्ट करने का काम करती है, जिसकी वजह से शरीर रोगों से मुक्त रह सके। डोज भी हम जान लेते हैं। तो दोस्तों, इसे नॉर्मली अडल्ट में, बड़ों में एक कैप्सूल प्रतिदिन लेने की सलाह दी जाती है। इस दवा को आप खाना खाने के बाद सेवन कर सकते हैं और इसे फाइव टू सेवन डेज लेने की सलाह दी जा सकती है। कुछ कंडीशन में डॉक्टर इसके डोज बढ़ा सकते हैं, प्रतिदिन दो कैप्सूल लेने की सलाह दे सकते हैं सुबह शाम। और साइड इफेक्ट नॉर्मली इस दवा के ऐसे कुछ है तो नहीं, लेकिन कुछ कंडीशन में गैस होना जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती है। और एंटीबायोटिक का अगर आपका कोर्स चल रहा है, एंटीबायोटिक दवा आप ले रहे हैं, तो एंटीबायोटिक दवा और इस प्री एंड probiotic capsule दोनों को आपको साथ में नहीं लेना है, कुछ समय का गैप रखना है। जैसे दो से तीन घंटे का कम से कम आप गैप रखिएगा दोनों दवा को लेने के बीच में। इस कैप्सूल को लेने से पहले अगर आपकी पहले से किसी भी प्रकार की दवाइयाँ चल रही हो या प्रॉब्लम हो, उस बारे में डॉक्टर को बताना नहीं भूलेगा। आई होप आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। इसी तरह रोजाना दवाइयों से जुड़ी जानकारी आसान शब्दों में पाने के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल Dawa Gyan को Subscribe करना नहीं भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।